अक्षर ने अपने होंठ अक्स के कान के नजदीक कर दिए। अचानक इतना तेज जकड़ने से अक्स घबरा उठी। अक्स ने अपने दांत भींचते हुए उसके कान में कोल्ड वॉइस में कहा, तुम्हें इतनी इजाजत नहीं है कि तुम मेरे सामने किसी और का नाम ले सको। जो चीज मुझे पसंद आ जाए वो बस मेरी है और आज से तुम सिर्फ मेरी हो। किसी और के बारे में अगर सोचा भी तो वो होगा जो तुमने सोचा भी नहीं होगा। ये सब कहते हुए वो दिल दहला देने की हद तक डरावना लग रहा था, जिसे सुनकर अक्स के माथे पर पसीने की बूंदें उभर आई। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। वो लंबी लंबी सांसें लेने लगी। अक्षर ने उसे अपनी तरफ पलटा। उसके चेहरे पर यह डर देख अक्षर ने अपने हाथ से उसका चेहरा अपनी तरफ करके बोला, इधर देखो मेरी तरफ। बोलते हुए उसकी आवाज बड़ी ही सर्द थी। अक्स ने डरते डरते अपनी नीली आंखें उसकी तरफ कर दी, जिनमें उस वक्त मोती जैसे आंसू भरे हुए थे। अक्स ने हल्की कांपती आवाज में कहा, आप ये सब क्यों कर रहे हैं? अपने बारे में भी कुछ नहीं बता रहे। आप कौन हैं और मुझे यहाँ जबरदस्ती क्यों रखा है? उसने सहमती आवाज में ये सब बोल तो दिया था, पर वो अंदर ही अंदर सहम रही थी कि पता नहीं अभी ये डेविल क्या करेगा उसके साथ। उसको यूं डरता देख अक्षर के फेस पर एक छोटी सी स्माइल आ गई। फिर उसने सीरियस टोन में कहा, ये सब जानना तुम्हारे लिए जरूरी नहीं है, बस इतना जान लो कि तुम्हें मुझसे शादी करनी है। शादी? क्या? अक्षर के मुंह से ये सुनकर अक्स घबराकर पीछे हटने लगी और चिल्लाकर बोली, आप पागल वागल हैं क्या? शादी क्या आपको ये सब मजाक लगता है? मैं आप जैसे पागल इंसान से कभी शादी नहीं करूंगी। इससे अच्छा मैं मर जाना पसंद करूंगी। अक्स के मुंह से मरने की बात सुनकर जहां अभी इसके होंठ पर स्माइल थी, वो गुस्से से सिकुड़ गए, हाथों की मुट्ठियां भिज गई। अक्षर ने फुर्ती से अक्स को पकड़कर वॉल से लगा दिया और उसके हाथों को अपने हाथों से फोल्ड कर दिया, जिससे अक्षर हिल भी ना पाए। ये सब देख अक्स बहुत ज्यादा घबरा गई। अक्षर ने अक्स की आंखों में देखते हुए धीमी मगर दिल दहला देने वाली आवाज में कहा, आज बोल दी ये बात, आज के बाद अगर मरने जैसा लफ्ज तुम्हारे होठों पर आया तो मैं इस पूरी दुनिया को तबाह कर दूंगा, इस पूरी दुनिया को जला दूंगा। तुम मेरी अमानत हो और अगर मेरी अमानत पे एक खरोच भी आई तो तुम सोच भी नहीं सकती मैं क्या करूंगा।
वो ये सब इतने दीवानेपन में कह रहा था जिससे अक्स सहमी जा रही थी। उसके लिए ये सब बहुत नया था। वो बस किसी तरह अक्षर की निगाहों से बचना चाह रही थी, पर अक्षर की नजरों से बच पाना इतना आसान नहीं था। उसने जल्दी से हाँ में गर्दन हिला दी, क्योंकि अक्षर उस वक्त कुछ भी कर सकता था। अक्षर ने अपनी आंखें बंद की और गहरी सांस ली। तभी अक्षर कुछ सोचने लगा, जिसे सोचकर अक्षर के होठों पर स्माइल आ गई। अक्षर अपना हाथ अक्स की कमर पर रखा और बोला, अच्छा तुम घर जाना चाहती हो ना? ठीक है, मैं भिजवा देता हूँ, लेकिन। अक्षर अपनी बात अधूरी छोड़ देता है, जिससे अक्स बेताबी से उसे देखते हुए बोली, लेकिन क्या? प्लीज कहिए ना। उसकी बेताबी देख अक्षर मुस्कुरा दिया और बोला, बहुत जल्द तुम मेरी बन जाओगी और तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं होगा मुझसे बचने का, पर अभी तुम जा सकती हो। अक्स ने उसको खुद से अलग किया और कहा, तो आपका ये सपना सपना ही रह जाएगा मिस्टर मॉन्स्टर। अक्स के मुंह से मिस्टर मॉन्स्टर सुनकर अक्षर हंस पड़ा और बोला, वैसे तुम्हारे मुंह से ये सुनकर अच्छा लगा मिस्टर मॉन्स्टर, सूट करता है मुझ पर। अक्स ने बुरा सा मुंह बनाकर मुंह फेर लिया। फिर अक्षर ने किसी को कॉल लगाई और एक मास्क मैन रूम के बाहर आकर नॉक किया। अक्षर ने ऊंची आवाज में कहा, दो मिनट बाहर ही होल्ड करो। अक्स बाहर जाने लगी तो अक्षर ने अक्स का हाथ पकड़कर अपनी बाहों में खींच लिया, तो अक्स उसको देखते हुए मासूमियत से बोली, आपने ही तो बोला मैं जा सकती हूँ, फिर अभी क्यों नहीं जाने दे रहे? अक्षर ने अपनी पॉकेट से एक कपड़ा निकाला और बोला, चली जाना, इतनी जल्दी भी क्या है। बोलकर अक्षर ने वो रेशमी लाल कपड़ा अक्स की आंखों पर बांध दिया, जिससे अक्स हैरान होकर बोली, ये ये आप क्या कर रहे हैं? मेरी आंखें क्यों बंद कर रहे हैं? मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। अक्स को यूं परेशान देख अक्षर मुस्कुरा उठा और बोला, इसका भी एक रीजन है जो वक्त आने पर तुम समझ जाओगी। बोलकर अक्षर ने अक्स का चेहरा अपने हाथों में लिया, जो इस वक्त बहुत खूबसूरत लग रहा था। अभी तक अक्षर की नजर अक्स के होठों से हट ही नहीं रही थी। अक्षर अपनी उंगली अक्स के होठ पर रब करने लगा तो अक्स घबराते हुए बोली, ये ये आप क्या कर रहे हैं? प्लीज मत कीजिए। अक्षर नशे में डूबी आवाज में उसके कान के पास अपने होठ लाकर धीमी आवाज में बोला, जाने की कीमत तो लगेगी ना जाना। बोलते हुए उसकी आवाज में एक नशा था जो अक्स को सहमा रहा था। इससे पहले अक्स कुछ और बोलती, अक्षर ने अक्स का निचला होठ अपने दोनों होठों से फोल्ड कर लिया और एक हाथ से उसे अपनी बाहों में जकड़ लिया। अक्स की सांसें तो जैसे उसके मुंह में ही रह गई थी। उसका दिल तेज तेज धड़क रहा था। वो खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, पर वो अक्षर के बाहों में थी, जहां से आजाद होना नामुमकिन था।
वो उसके पंखुड़ी जैसे गुलाबी होठों को चूमे जा रहा था। अक्षर का हाथ धीरे धीरे अक्स की कमर को सहला रहा था, जो अक्षर की बॉडी में और भी बेचैनी भर गया। अक्षर अपना कंट्रोल खोने लगा तो अक्षर ने जल्दी से अक्स को छोड़ दिया और सोचने लगा, नहीं अक्षर, जो तू करने वाला है उसके लिए अभी तुझे खुद पर कंट्रोल करना होगा। बड़ा गेम जीतने के लिए ये छोटा सा सेक्रीफाइस करना होगा। लॉन्ग डीप किस की वजह से अक्स की हालत नाजुक हो चुकी थी। वो कुछ भी नहीं बोल पा रही थी। अक्षर ने जल्दी से एक और कपड़ा लिया और अक्स के हाथ पीछे की ओर बांध दिए। फिर अक्षर ने एक इशारे से उस आदमी को अंदर बुलाया और उसे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए। वो आदमी अक्स को वहां से पकड़कर ले जाने लगा तो अक्स ने कहा, सी you soon Sweeta. अक्स तो बस किसी तरह वहां से निकलना चाहती थी। वो घबराई आवाज में उस आदमी से बोली, आप आप प्लीज मुझे यहाँ से जल्दी से ले चलिए। अक्स को वो आदमी दिखाई नहीं दे रहा था। वो आदमी ब्लैक यूनिफॉर्म में था। वो पूरी तरह से कवर था। उसके बावजूद भी अक्षर ने अक्स की आंखें कवर कर दी ताकि वो कुछ भी ना देख पाए। अक्षर ने उस आदमी से कहा, ध्यान से लेकर जाओ और जैसा मैंने बोला है सब वैसा होना चाहिए। वो आदमी बोला, ओके सर। बोलकर वो आदमी अक्स के हाथ पीछे से पकड़कर उसे बाहर की ओर ले गया। उसके जाते ही अक्षर बेड पर गिर गया। उसने अपनी आंखें बंद कर ली। उसके होठों पर एक सुकून देने वाली स्माइल थी। अक्स के जिस्म की खुशबू जैसे अक्षर की सांसों में बस गई थी। जहां अक्स लेटी हुई थी उस जगह पर अक्षर अपना हाथ फेरने लगा। उसे मदहोशी भरी आवाज में बोला, स्वीटा, माय स्वीटा, कितनी जल्दी तुमने अक्षर रॉय को अपना दीवाना बना लिया। कुछ तो बात है तुम में। उफ, अभी तो गई हो तुम, अभी से तुम्हारी याद आने लगी। क्यों तुम्हारी ये दूरी मुझे बर्दाश्त नहीं हो रही। कहते हुए मुस्कुराहट के साथ एक बेचैनी अक्षर के चेहरे पर दौड़ गई। उसे खुद नहीं समझ आ रहा था कि वो किस बहाव में बह रहा है। अक्षर ने गहरी सांस ली और कुशन को उठाकर उसे हक कर लिया। फिर अचानक उसकी हरी आंखें चमककर मुस्कुरा उठी। वो खुद से बोला, बस कुछ दिन और, उसके बाद तुम मेरे पास कैसे आने वाली हो। मैंने सब तय कर लिया। तुम्हारी जिंदगी में चाहे जो हो, पर अब अक्षर रॉय तुम्हारी जिंदगी में है। तुम्हें अब सिर्फ मेरा बनकर रहना होगा। बोलते हुए एक बड़ा प्लान अक्षर के दिमाग में पनप चुका था। उसके होठों पर ठहरी एक सुकून मुस्कुराहट इस बात की गवाह थी कि बहुत जल्द अक्स की मुस्कुराहट छिनने वाली थी।
क्या करने वाला है अक्षर? कौन सा प्लान बनाया है उसने अक्स को हासिल करने का? क्या यूवी जान पाएगा अक्षर की सच्चाई? और क्यों अक्षर ने अक्स की आंखें ढककर भेजी? क्या इरादे हैं उसके? आपको क्या लगता है आगे क्या होने वाला है? कमेंट करके बताएंगे नहीं? तो देखते रहिए tu Zid h हमारे YouTube channel Kehkasha F M पर।